हेलो दोस्तों, Python Trader में फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग Upstox copy trading tool के बारे में देखेंगे। जैसा आपको पता है, जो लोग मल्टीपल्स अकाउंट हैंडल करते हैं या फैमिली के हों या क्लाइंट्स के हों, उन्हें copy trading tool की जरूरत पड़ती है। क्योंकि अगर आप मल्टीपल्स अकाउंट हैंडल करते हैं तो at a time multiple account में आप लॉगिन करके जब ऑर्डर मैनुअली प्लेस करोगे तो काफ़ी टाइम आपको कंज्यूम होगा और उसको ट्रैक करना ईजी नहीं होता है। तो इस tool में क्या होगा, इस tool के थ्रू हम लोग एक अकाउंट में ऑर्डर प्लेस करेंगे। सपोज करो मैं ये हमारा मेन अकाउंट है, इसमें मैं ऑर्डर प्लेस करूँगा और ये हमारे क्लाइंट, सपोज करो ये हमारे क्लाइंट्स है, तीन क्लाइंट है, तो ये तीनों क्लाइंट्स में ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएंगे। यहाँ पे हमारा मल्टीप्लायर है। अगर सपोज करो मेरे पास वन लाख फंड है और इन क्लाइंट के पास दो लाख फंड है, तो मैं यहाँ पे मल्टीप्लायर टू सेट कर दूंगा। यानी अगर मैं यहाँ पे दो क्वांटिटी लूँ तो यहाँ पे चार क्वांटिटी प्लेस हो जाएगा। अगर इस अकाउंट में मैं दस लॉट लूँ तो इसमें ट्वेंटी लॉट्स हो जाएगा। सेम वे में अगर मैं पॉइंट फाइव यहाँ पे देता हूँ तो अगर यहाँ पे दस लॉट करूँगा प्लेस तो इसमें सिर्फ पाँच ही लॉट होगा। तो बेस्ड ऑन द मल्टीप्लायर अलग अलग अकाउंट में अलग अलग क्वान्टिटी प्लेस होंगे। चीज़ सेम ही होगा, मतलब आप आ, जो भी सिंबल बाई कर रहे हो सेम सभी होगा, बस क्वांटिटी यहाँ पे आपका सेट कर सकते हो। तो ये सभी जो tool है, ये सभी जो फाइल्स हमारे गूगल ड्राइव पे मिल जाएंगे, हमारे वेबसाइट पे मिल जाएंगे। हमारे हमारा जो गूगल ड्राइव का लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी फिर से मैं आपको दिखाता हूँ, tiny U R L slash dot com slash P T copy. जब यहाँ पे जाओगे तो आपको बहुत सारे ब्रोकर्स के लिए मिलेंगे। आपको Upstox चाहिए, Upstox पे जाइएगा, यहाँ पे सिलेक्ट करके डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, यहाँ पे सारे फाइल्स मैंने डाउनलोड करके रखे हुए हैं। उसके बाद ये tool आपको एक्सेल ओपन करेगा। एक्सेल में क्या आप पेरेंट आईडी डालिएगा, नीचे चाइल्ड आईडी। पेरेंट आईडी मतलब जिसको आप हैंडल करते हो, मेन अकाउंट जिसमें आप मैनुअली प्लेस करोगे। मैनुअली प्लेस करने का मतलब कि आप या तो Upstox की वेबसाइट में प्लेस करो या Upstox ऐप में प्लेस करो, कहीं से ऑर्डर प्लेस करिए। और ये सब चाइल्ड अकाउंट जिसपे जिसमें आपका ऑर्डर्स जाएंगे। उसके बाद इस tool में और क्या आपको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर, पिन, totp और एपीआई की सीक्रेट की डालना होगा। जैसे यहाँ पे मोबाइल नंबर डाला है, पिन डाला है, totp डाला है, एपीआई की डाला है, सीक्रेट की डाला है। ये totp, API की सीक्रेट की कहाँ से मिलेगा हम स्टेप्स देखेंगे। फिलहाल हम लोग इस tool को ऑर्डर प्लेस करके देखते हैं। तो ये हम लोग इस tool को रन करते हैं। tool को रन करने के लिए क्या होगा, आपको स्टार्ट बटन पर डबल क्लिक करना है। जब आप स्टार्ट बटन पर डबल क्लिक करिएगा तो आप ये आपसे कन्फर्मेशन पूछेगा, do you want to proceed. अगर आपको प्रोसीड करना है तो वाई टाइप करके इंटर करना है। तो हमने वहाँ पे वाई टाइप करके इंटर किया। जैसे ही इंटर करेंगे यहाँ पे वैलिडेशन लेगा, हमारा मास्टर अकाउंट लॉगिन हो चुका है। और इस tool के लिए आपको क्लाइंट से कोई भी डिटेल नहीं लेना है। क्लाइंट से डिटेल नहीं लेना है मतलब वन टाइम आपको क्लाइंट से यूजर आईडी, पासवर्ड, एपीआई की ले लेना है। ऐसा नहीं कि आपको डेली कॉल करके पूछना है सर आपको ओटीपी बताइए, ओटीपी आया हुआ होगा। ये इस tool में आपको वन टाइम कॉन्फ़िगर करना है। हमने वन टाइम कॉन्फ़िगर किया, मोबाइल नंबर डाला, पिन डाला, totp डाल दिया। उसके बाद हमें कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा देखिए यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका होगा, सारे क्लाइंट कनेक्टेड हो चुके हैं। यहाँ भी डिटेल आ जाएगा, यहाँ भी डिटेल आ चुका है, जो भी कनेक्शन आ चुका है। हम मंजेश कुमार, किशन कुमार, ये सारे अकाउंट्स आ चुके हैं बिना ओटीपी डाले। हमने बस डबल क्लिक करके रन किया था। अब इस अकाउंट में थ्री एट्टी रुपीज़ है, इसमें फोर एटी सिक्स है, तो ऑब्वियस है इसमें जीरो है, इसमें कॉपी नहीं हो पाएगा, फंड कम हो गया, रिजेक्ट हो जाएगा। तो हम इसमें ऑर्डर कॉपी करके प्लेस करेंगे, देखेंगे इसमें कितने सेकंड में कॉपी हो रहा है। आइडियली मैक्सिमम वन सेकंड में आपको कॉपी होगा। इस tool के हेल्प से आप equity, commodity, currency, options, future सभी कुछ कॉपी कर सकते हैं।
फिलहाल मेरे पास फंड कम है तो फ्यूचर में हम ट्रेड नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि ऑप्शंस कोई मुझे कम प्राइस का मिले तो हम लोग ऑप्शन प्लेस करके देखेंगे। सबसे पहले हम लोग इक्विटी से स्टार्ट करते हैं। ये हमारा मंजेश से मुझे किशन में कॉपी करना है। हमने मंजेश को इसमें एज में ओपन करके रखा है। हम लोग एक ऑर्डर कॉपी करेंगे। सपोज करो मैं येस बैंक को प्लेस करता हूँ। इसमें आप लिमिट ऑर्डर, मार्केट ऑर्डर, कोई भी ऑर्डर आप प्लेस कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए, और सभी में कॉपी होगा। ऐसा कुछ लिमिटेशन नहीं है कि सिर्फ मार्केट ही कॉपी होगा, सभी कुछ कॉपी होगा, मॉडिफाई भी होगा, कैंसिल भी होगा। सपोज करो मैं लिमिट पे प्लेस करना चाहता हूँ, लिमिट में ट्वेंटी फोर रुपीज़ का लिमिट डालना चाहता हूँ। ये हमारा मंजेश का अकाउंट है। मैं प्लेस बाई ऑर्डर करता हूँ। यहाँ पे जा चुका है दो बज के पंद्रह मिनट पे ऑर्डर जा चुका है। चाइल्ड अकाउंट देखते हैं, किशन के अकाउंट देखते हैं। किशन के अकाउंट भी दो बज के पंद्रह मिनट पे आ चुका है। एग्जैक्टली सेकंड कितना लगा, सेकंड हमारे यहाँ पे तो डिटेल नहीं दिख रहे हैं शायद। सेकंड के लिए हमारे एक्सेल सीट में आपको डिटेल मिल जाएगा। जैसे हमारे पेरेंट का orderbook है, पेरेंट का orderbook में कितने बजे गया है, दो बज के पंद्रह minute forty nine second. Child का देख लेते हैं, ऑल क्लाइंट orderbook, हमारे चाइल्ड में ओपन ऑर्डर कितना गया है, टू फिफ्टीन फोर्टी नाइन, यानी जीरो सेकेंड या मिली सेकेंड्स में आपका हमारे ऑर्डर कॉपी होगा। ये हमारे पेरेंट अकाउंट का डिटेल था फोर्टी नाइन, ये हमारे चाइल्ड अकाउंट का था। चूँकि यहाँ पे सेकंड नहीं शो कर रहा है वेबसाइट में, तो मैंने आपको एक्सेल में डिटेल दिखाया, यानी कि हमारे कॉपी हो। अब मैं सपोज करूँ इसको मॉडिफाई करके मार्केट पे एग्जीक्यूट कर देना चाहता हूँ। मैं इसे मॉडिफाई करके मार्केट पे निकालना चाहता हूँ। हमारा यहाँ से ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है दो बज के सोलह मिनट पे। चाइल्ड में देखते हैं, चाइल्ड हमारे यहाँ पे है, यहाँ भी टू सिक्सटीन में हो चुका है वगैरह। एग्जैक्टली टाइम देखना है तो एक्सेल सीट में देख लेंगे। यहाँ पे हमारे ओपन ऑर्डर्स कहीं सिलेक्टेड सीट था, मैं यहाँ पे ऑल ऑर्डर कर लेता हूँ, तो जितने भी ऑर्डर जो एग्जीक्यूट सक्सेसफुल हो गए वो भी आ जाएंगे यहाँ पे। Yes Bank two sixteen thirty eight, two sixteen thirty eight, यानी मिली सेकेंड में हमारे ऑर्डर कॉपी हो चुके हैं। अब इस इनका पोजीशन सीट देखिएगा, हमारे पेरेंट का पोजीशन देखेंगे यहाँ पे, एक यहाँ पे रनिंग है, एक क्वांटिटी। चाइल्ड में हमने कितना रखा था, मल्टीप्लाई टू रखा था, यानी चाइल्ड में दो क्वांटिटी से रनिंग होगा पोजीशन, क्योंकि हमने यहाँ पे जो मल्टीप्लायर था वो टू रखा था। अगर सेम क्वांटिटी मुझे कॉपी करना होता तो मैं क्या करता, यहाँ पे इसको मल्टीप्लायर को वन रख देता। ठीक है, अभी मैं इस पोजीशन को कट करता हूँ, देखेंगे चाइल्ड से कट होता है कि नहीं। हम पेरेंट में गए, पेरेंट में जाके मैं इसको एग्जिट कर रहा हूँ, एग्जिट कंफर्म। पेरेंट से हमारे निकल चुके हैं, चाइल्ड में चलते हैं, चाइल्ड से भी हमारे निकल चुके हैं। हम लोग टाइमिंग देख लेंगे, टाइमिंग यहाँ पे नहीं देखते क्या, नहीं तो हम एक्सेल में तो देख ही सकते हैं जो हमारे डिटेल्स है, यहाँ पे बस वो मिनट ही दिखा रहा है। चलो मेन हमारा देखना है कितना देर सेकंड में हमारा कॉपी हो रहा है। टू सेवनटीन में हमारा, ओके एक्सेल में देखते हैं। orderbook चलते हैं, जो सेल का हमारा ऑर्डर गया होगा, सेल का हमारा ऑर्डर गया है टू सेवनटीन फोर्टी एट। चाइल्ड में देखते हैं टू सेवनटीन फोर्टी नाइन, यानी यहाँ पे वन सेकेंड, यानी मैक्सिमम आपको वन सेकेंड के अंदर एक मिली सेकेंड का रहता है, वो सेकंड किस समय चेंज हो रहा है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो आपको मिली सेकेंड में हमारे ऑर्डर्स यहाँ पे कॉपी हो चुके हैं। और जैसा हमने मल्टीप्लाई रखा था, जैसे यहाँ पे टू मल्टीप्लाई रखा है तो टू हो गया। चलिए आप लोग को मैं एक ऑप्शंस का भी ट्रेड कॉपी करके दिखाता हूँ। कुछ लोग डाउट होता है सर ऑप्शंस कॉपी होंगे कि नहीं होंगे। चलो मैं ऑप्शंस कॉपी करता हूँ। मैं एक छोटा सा प्राइस वाला यहाँ पे ऐड किया है, फिफ्टीन रुपीज़ का चल रहा है। मैं इसको ऑप्शन बाय नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि फंड नहीं है इसमें, तो मैं इसको लिमिट ऑर्डर लगाऊंगा और इसको लगाता हूँ फाइव रुपीज़ का लिमिट ऑर्डर, फाइव रुपीज़ का लिमिट ऑर्डर, प्लेस बाई। ठीक है, ऑर्डर्स में चलेंगे। ऑर्डर्स हमारे यहाँ पे लग चुके हैं, दो बज के उन्नीस मिनट, एग्जैक्ट टाइमिंग हमको एक्सेल में देख लेंगे, दो बज के उन्नीस मिनट सात सेकेंड। साइड में चलते हैं, यहाँ भी दो उन्नीस दिखा रहा है। सेकंड के लिए एक्सेल में डिटेल देख लेते हैं। मैं एक्सेल इसका दिखा रहा हूँ ताकि आपको इसका फास्टनेस का पता चले कि कितना सेकंड लग रहा है। टू उन्नीस जीरो एट, दो उन्नीस जीरो आठ, यहाँ पे दो उन्नीस सात, यानी एक सेकंड यहाँ पे दिखा रहे हैं, यानी विद इन सेकंड हमारे ऑर्डर्स को कॉपी हो गए हैं। आप वेबसाइट में देखना चाहोगे यहाँ भी आपको ओपन है वगैरह। चलो मैं पेरेंट से चाइल्ड से कैंसिल, पेरेंट से कैंसिल कर देता हूँ। Cancel, to cancel, yes cancel. Parent से भी कैंसिल हो चुके होंगे, पेरेंट में भी देखो ये कैंसिल हो चुके हैं। ठीक है, तो हमने कॉपी करके तो देख लिया कि ये tool मस्त कॉपी कर रहा है। अब ये tool में जो डिटेल्स थे, ये जो डिटेल्स थी A P I keys, secret key, T O T P, ये सब कहाँ से मिलेगा, ये डिटेल्स है और कुछ भी नहीं, क्योंकि आपको जब tool रन करोगे तो आपको ये डिटेल्स पूछेगा, यूजर आईडी तो पूछेगा आपसे, लॉगिन मेथड में आपको न्यू सेशन सेलेक्ट करना है, mobile number, pin number, T O T P, A P I key and secret key, ये डिटेल डालना है। तो हम लोग चलते हैं, मोबाइल नंबर तो आपको पता ही है, पिन भी आपको पता रहता है, totp वगैरह कहाँ मिलेगा। तो एक ऐप क्रिएट करना पड़ता है। ऐप क्रिएट करने का लिंक ये रहता है अकाउंट डॉट, मैं सारे कुछ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैंने यहाँ पे नोट करके रखा है। मैं एक ऐप क्रिएट करता हूँ, आप इस वेबसाइट पे जाइएगा, यहाँ पे आपसे आपका Upstox का जो अकाउंट मैं लॉग आउट कर देता हूँ, फिर से लॉगिन करेंगे। ठीक है, जब इस लिंक पे हम जाएंगे तो पहले आपसे लॉगिन करने को बोलेगा। Upstox का मोबाइल नंबर यहाँ पे डालिएगा, मैं मोबाइल नंबर डालता हूँ six three zero six nine आपके मोबाइल पे otp आएगा, मेरे otp का वेट करता हूँ। Three nine zero nine zero eight O T P डाला, पिन आपको डालना होगा टू, ठीक है। तो आपके ये ऐप का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको जाके बनाना है न्यू ऐप बनाना है। यहाँ पे ऑलरेडी एक ऐप बना हुआ था Python Trader के नाम से, आप न्यू ऐप क्रिएट करिएगा। यहाँ पे कुछ भी आप नाम दे दीजिएगा, सपोज क्रिएट टेस्ट दे दीजिए। यहाँ पे आप रीडायरेक्ट यूआरएल काफ़ी ध्यान से दीजिएगा। रीडायरेक्ट यूआरएल में क्या आपको क्या देना है, H T T P S colon one two seven dot zero dot zero dot one, ये ही चीज़ दीजिएगा। इसमें कुछ भी अगर आपने एस, एस गायब कर दिया या जीरो डॉट जीरो लिख दिया तो वही प्रॉब्लम आ जाएगी। तो आपको यही वैल्यू आपको एग्जैक्टली देना है। यहाँ पे हमने इसको दिया और उसके बाद यहाँ पे आप कंफर्म करेंगे और कंटिन्यू कर देंगे, तो आपका ऐप कंफर्म प्लान, तो आपका ऐप रेडी हो चुका है। ये हमारा ऐप रेडी हो जो हमने टेस्टिंग बनाया था। अब इसमें देखिए क्या क्या आपको दिख रहा है। यहाँ पे आपको एपीआई की दिख रहा है और एपीआई सीक्रेट दिख रहा है। तो ये दोनों डिटेल आपको मिल गई, एपीआई की मिल गई, एपीआई सीक्रेट मिल गया जो आपने को यहाँ पे चाहिए था, API key and API secret. अभी हमें है क्या है, totp की। ये जो totp की कहाँ से मिलेगा, तो हम लोग चलते हैं Upstox के वेबसाइट में चलते हैं। Upstox, आपको Upstox के वेबसाइट में लॉगिन करना होगा। लॉगिन करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी हमने लॉगिन करके रखा हुआ है डेवलपर अकाउंट में, तो यहाँ पे लॉगिन हो गया। आप यहाँ पे जाइएगा माई प्रोफाइल में, my account में जाइएगा। My account में जाने के बाद आपको लेफ्ट साइड नीचे एक आएगा ऑप्शन totp enable करने के लिए, टाइम बेस्ड otp। यहाँ पे चूंकि ऑलरेडी इनेबल है तो डिसेबल का ऑप्शन आ रहा है, नहीं तो यहाँ पे आपको एक इनेबल का ऑप्शन आता है। जब आप इनेबल का ऑप्शन आता तो वहाँ पे क्यू आर code दिखेगा और क्यू आर code के नीचे लिख कर आएगा can not scan copy the key, तो उस पर क्लिक करके आप उस की को कॉपी कर लीजिएगा और उस वो जो की रहेगा वो ऐसा ही की आपको मिलेगा, ऐसा की मिलेगा। तो इस तरह से आपको mobile number, pin number, T O T P, A P I की सभी डिटेल यहाँ मिल गई। तो यही चीज़ें आपको बस डालना है, mobile number, pin, T O T P, A P I की, सीक्रेट की एंड यहाँ पे यूजर आईडी। और ये सेटिंग आप कर दीजिएगा, आपको किस कितने टाइम्स में कॉपी करना है, वन टाइम्स में, जीरो टाइम्स में वगैरह करने हैं। और उसके बाद इस tool को रन करिए, मस्त आपका काम चलेगा। ये सारे डिटेल्स आपको यहाँ भी देख सकते हो, कितने में orderbook था, कितने अकाउंट में ओपन पोजीशन है, किसी में पोजीशन है, आप यहाँ से भी सारे पोजीशन हैंडल कर सकते हैं वगैरह। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप होल्डिंग डिटेल भी देख सकते हैं, जैसे मेरा होल्डिंग यहाँ दिख रहा है, वोडाफोन का होल्डिंग दिख रहा है, तो सारे अकाउंट्स में क्या होल्डिंग है नहीं है, सारे आपको आइडिया इसी से लग जाएगा। बाकी तो आप वेबसाइट में देख सकते हो, यहाँ भी आपको दिखेगा कितने ऑर्डर कॉपी हुए, किसमें कितने ओपन ऑर्डर, सारे अकाउंट में जीरो ओपन है, किस किस में पोजीशन क्लोज हो चुके हैं। तो यहाँ से भी आप ट्रैक कर सकते हैं कि ओवरव्यू आपको मिल जाएगा किस अकाउंट में क्या है वगैरह, कॉपी हुआ कि नहीं हुआ, किस टाइम पर हुआ, कुछ रिएक्शन तो नहीं आया। तो ये सारे मैसेज आपको सी एम डी पे भी दिखते रहे। कोई ऑर्डर आया तो ऑर्डर चला गया, क्या ऑर्डर आईडी हुआ, कुछ रिजेक्शन हुआ, मान लीजिए कुछ नेटवर्क का एरर आया, चाहे किसी में फंड नहीं है, तो सारे रिजेक्शन आपको यहाँ पे दिख जाएंगे वगैरह।
तो थैंक यू, आज का वीडियो बस इसी के लिए था, Upstox copy trading tool के था। जल्द ही हम अलग ब्रोकर्स और भी ब्रोकर्स जैसे शेर खान हो गए, फायर्स हो गए, जिनके काफ़ी डिमांड आ रहे हैं, हम उन्हें ऐड करने की कोशिश करेंगे। और इस tool का प्राइस सब्सक्रिप्शन बेस है, पर अकाउंट आपको मिनिमम पर अकाउंट आपको फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ पे करने होंगे और minimum two fifty rupees. Suppose करो यहाँ पे कोई बंदा तीन अकाउंट को यूज कर रहा है तो इनसे भी मैं टू फिफ्टी रुपीज़ चार्ज करूँगा। यानी कोई बंदा एक अकाउंट यूज करे, कॉपी करे, दो कॉपी करे या पाँच में करूँ तो अप टू फाइव में आपको टू फिफ्टी देना पड़ेगा। उसके एक्स्ट्रा अगर जितने रहेंगे तो पर अकाउंट आपको फिफ्टी रुपीज़ लगेंगे। सपोज करो यानी कि किसी बंदे के पास दस अकाउंट है तो उसको per month five hundred rupees pay करना होगा। थैंक यू. कुछ भी डाउट हो तो मैं मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप मेरे Telegram पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, Whatsapp पे कनेक्ट कर सकते हैं, या कुछ भी डाउट है तो मुझे आप कॉल कर सकते हैं। Thank you.